सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Career Gyan पर। दोस्तों एक बार फिर हम आपके लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, NHM और स्वास्थ्य विभाग में भर्ती होने जा रही है, जिसके तहत में यहाँ पर staff nurse, intensivist, ICU technician, medical officer, counsellor और भी अन्य पद हैं जिनके लिए यहाँ पर बम्पर भर्तियाँ करने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल नोटिस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन यानी कि National Health Mission के अंतर्गत ये भर्ती निकली है, जहां पर पोस्ट के नाम है staff nurse, ICU technician, duty medical officer, counsellor और Intensivist. इन सभी पोस्ट के लिए यहां पर बम्पर भर्तियां होने जा रही है, जिसके लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट के पास यहाँ पर बीएससी की डिग्री नर्सिंग के अंदर, या फिर एमबीबीएस की डिग्री, या फिर एमए की डिग्री, या फिर कोई पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना जरूरी है इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए। आयु सीमा यहाँ पर आपकी अट्ठावन, साठ और पैंसठ साल मैक्सिमम पोस्ट वाइज रखी गई है, जो कि आप नोटिस से भी चेक कर सकते हो। सैलरी आपको यहाँ पर रुपये बीस हज़ार से दो लाख के बीच में प्रति माह पोस्ट वाइज प्रोवाइड करा दी जाएगी। फीस आपको इस भर्ती पर जमा नहीं करानी है, बिल्कुल फ्री आप आवेदन कर सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका बिना किसी एग्जाम के केवल इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। ऑफलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। वेबसाइट है HSHRC.gov.in। डेट्स की अगर बात की जाए तो इस भर्ती के लिए आप इंटरव्यू में बाईस, तेईस और चौबीस जनवरी दो हज़ार बीस को सुबह नौ बजे से पार्टिसिपेट कर सकते हो। इंटरव्यू के वेन्यू और डेट्स अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग है, जो आपको हम ऑफिशियल नोटिस से बताएंगे। तो दोस्तों ये थी NHM की इस भर्ती की पूरी जानकारी। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस की पीडीएफ को ओपन करके पूरी डिटेल उसमें से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस की पीडीएफ के डायरेक्ट रिसोर्स लिंक है, इन लिंक्स के माध्यम से आप इस भर्ती से रिलेटेड पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो। जैसे ही आप इन लिंक्स पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट और इस भर्ती के इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस की पीडीएफ खुल जाएगी। जैसे कि यहाँ पर ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड कराई गई है कि क्या पोस्ट का नाम है, कितनी उसके लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज है, कैटेगरी वाइज भी आप वैकेंसीज की डिटेल यहीं से चेक कर सकते हो। साथ ही साथ आप सैलरी की पूरी डिटेल यहाँ से चेक कर सकते हो और इंटरव्यू की डेट्स कौन सी पोस्ट के लिए क्या रहने वाली है उसकी डिटेल भी आपको यहीं पर प्रोवाइड कराई गई है। जैसे कि Intensivist की पोस्ट के लिए और Duty Medical Officer की पोस्ट के लिए इंटरव्यू आपका 22 जनवरी 2020 को कंडक्ट कराया जाएगा। वहीं पर Staff Nurse की पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू 23 जनवरी 2020 को कंडक्ट कराया जाएगा। ICU Technician और Counselor की पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू 24 जनवरी 2020 को कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद अगर आपको इस भर्ती से रिलेटेड पूरे डिटेल इंस्ट्रक्शन पढ़ने हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट प्रोवाइड कराया गया है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके डिटेल में रीड कर सकते हो और पूरी डिटेल यहाँ से विस्तार पूर्वक इन ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट और डिटेल इंस्ट्रक्शन पीडीएफ से रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो, जिसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट के इसी पेज पर प्रोवाइड कराया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का डायरेक्ट सोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का पेज खुल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट है। इसके अकॉर्डिंग आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरकर last date से पहले पहले ऑफिशियल एड्रेस पर सबमिट कर देना होगा, जो कि आपको ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में ही प्रोवाइड कराया गया है। जैसे कि यहाँ पर आपको अपना पासपोर्ट साइज फोटो फिक्स करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पोस्ट का नाम बताना है कि कौन सी पोस्ट के लिए आप आवेदन करने जा रहे हो। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम, अपने फादर का नाम, अपना मेल या फीमेल सेक्स क्लियर करना है कि आप मेल हो या फिर फीमेल। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपनी कैटेगरी, अपना mobile number, email address, permanent address, correspondence address और उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की पूरी डिटेल इस टेबल में प्रोवाइड करानी है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने एक्सपीरियंस की डिटेल इस टेबल में प्रोवाइड करानी है। उसके बाद आपको अगर कोई रेफरेंसेज है उसकी डिटेल आपको इस टेबल में प्रोवाइड करानी है और डॉक्यूमेंट्स आप क्या क्या अटैच करने जा रहे हो इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ उसकी पूरी डिटेल आपको इस टेबल में प्रोवाइड करानी है। और फाइनली यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर करने के बाद इस एप्लीकेशन फॉर्म को last date से पहले पहले ऑफिशियल एड्रेस पर सबमिट कर देना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप इस भर्ती के लिए ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों, अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।